नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम। दोस्तों, एक बार आप सबका फिर से बहुत बहुत स्वागत है आप सभी के अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज की सबसे बड़ी अपडेट मैं आप सभी के लिए लेकर आया हूं और इस चैनल पर आप सभी को जो इंपॉर्टेंट अपडेट्स है वो मैं देता रहता हूं। आप सभी को पता है कि अगले महीने यानी कि सितंबर में जो दरोगा की भर्ती है वो आने वाली है। इसके बारे में आपको पहले ही बता चुका हूँ, लेकिन दरोगा भर्ती के साथ साथ यहाँ पर और भी बहुत सारी बड़ी भर्तियाँ जो है यूपी पुलिस से आने वाली हैं, तो उसकी अपडेट मैं यहाँ पर आपको इस वीडियो में देने वाला हूँ। अपनी जो तैयारी है आप लोग जारी रखिए, जैसे आप लोग यूपीएसआई की तैयारी कर रहे हैं उसी तरह आप लोग यूपी पुलिस की भी तैयारी, जो लोग जाना चाहते हैं वो लोग तैयारी शुरू कर दें, क्योंकि यहाँ पर आप देख सकते हैं कि पुलिस व कारागार में जल्द होगी सोलह हज़ार छः सौ अड़सठ पदों पर भर्ती। जी हाँ दोस्तों, इसके अलावा मैंने आपको इसके बारे में बता ही चुका हूँ कि यूपी पुलिस में दरोगा के लिए नौ हज़ार पाँच सौ चौंतीस पदों पर होगी सीधी भर्ती। ये मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ, पहले छः हज़ार पदों पर होनी थी, अभी जो है नौ हज़ार पाँच सौ चौंतीस पदों पर जो है दरोगा के लिए भर्ती होने वाली है। इसके अलावा ये जो ये जो वैकेंसी है आपकी सितंबर में आ जाएगी, इसके लिए जो अधिसूचना है वो आ ही चुका है, आप सभी को पता ही है। लेकिन अभी हम बात करने वाले हैं पुलिस व कारागार में जल्द होगी सोलह हज़ार छः सौ अड़सठ पदों पर भर्ती। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि पुलिस दमकल व कारागार विभाग में जल्द बम्पर भर्तियों की तैयारी है। उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती व प्रोन्नति बोर्ड करीब सोलह हज़ार छः सौ अड़सठ पदों पर भर्ती परीक्षा कराने की तैयारी में जुटा हुआ है। दरोगा व समकक्ष पदों के लिए प्रस्तावित भर्ती में करीब तीन हज़ार पद जो हैं बढ़ाए गए हैं और भर्ती जो है बोर्ड वो दिसंबर और जनवरी में दरोगा समेत विभिन्न पदों पर भर्ती की परीक्षा कराने की तैयारी कर रहा है। यानी कि ये जो भर्तियां हैं जो आने वाली है दिसंबर और जनवरी में, इसके एग्जाम कराने की जो तैयारी है वहाँ पर किया जा रहा है। हालांकि आने वाले दिनों में कोरोना संक्रमण की रफ्तार भी काफ़ी मायने रखेगी। डीजी भर्ती बोर्ड आर के विश्वकर्मा ने बताया कि दरोगा भर्ती के पूर्व अधियाचन में उप निरीक्षक नागरिक पुलिस करीब के करीब तीन हज़ार पद बढ़ा दिए गए हैं और पूर्व में छः हज़ार एक सौ तीस पदों पर भर्ती होनी थी, लेकिन अब दरोगा ने के नौ हज़ार पाँच सौ चौंतीस पदों पर भर्ती की तैयारी है, जिसमें पीएससी प्लान टू कमांडर के चार सौ चौरासी व फायर स्टेशन ऑफिसर के पद भी जो हैं शामिल है। इसके अलावा पुलिस में एसआई मिनिस्ट्रियल और स्टेनो के तेरह सौ उनतीस पदों पर भर्ती प्रस्तावित है और कारागार सेवा में बंदी रक्षक के लिए छत्तीस सौ अड़तीस पदों पर भर्ती होना है, जिसमें महिला बंदी रक्षक के 626 पद शामिल है। इसी तरह फायरमैन के दो हज़ार पैंसठ पद और आरक्षी के जो है घुड़सवार के 102 पद। तो यहाँ पर टोटल यहाँ पर बहुत सारे पद जो है आपके आने वाले हैं, तो बिल्कुल आप लोग प्रिपेयर हो जाइए। आपको तैयारी तो जो है लगातार करवाई जा रही है और इसी तरह के अपडेट इस वाले चैनल पर आपको लगातार मिलते रहते हैं। तो इसी तरह के अपडेट्स के लिए, इंपॉर्टेंट एजुकेशनल पॉलिसीज़ के लिए आप लोग हमारे चैनल को फॉलो कर सकते हैं, सब्सक्राइब कर सकते हैं, जहाँ पर आपको तैयारी के साथ साथ जो है अपडेट भी मिलते रहते हैं। दोस्तों आज का ये जो अपडेट है आप सभी को कैसा लगा कॉमेंट करके बताइएगा और जल्द ही आप सभी के लिए जो है खुशखबरियाँ आने वाली हैं। तो जितनी भी आपके अपडेट्स हैं वो मैं आपको ला करके देता ही रहूँगा। तो आज की इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। के लिए बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत। मिलते हैं आप सभी से नेक्स्ट वीडियो में। वंदे मातरम।